आज 22 जनवरी है और 8-9 दिन बाद Modi सरकार का इस कार्यकाल का अंतिम बजट प्रस्तुत होने वाला है। क्या उस बजट में इश्यूज हैं, हम विस्तार से उनके बारे में समय-समय पर अपनी बात करते आए हैं, पर आज जो इश्यू हम आपके सामने लेके आए हैं वो देश पर कर्ज की स्थिति, द डेट ऑन India. और ये कर्ज की स्थिति इतनी भयानक बन चुकी है, मैं जो आप आंकड़े आपके सामने रख रहा हूं कि आपको जान के ताज्जुब होगा कि हम में से बैठा हुआ प्रत्येक व्यक्ति हमारे ऊपर 1,09,000 रुपये का कर्ज है, जो हमने नहीं लिया है, आपने नहीं लिया 1,09,000 का। हमारे बिहाफ पर भारत सरकार ने हमारे ऊपर 1,09,000 रुपए का कर्ज चढ़ाया हुआ है प्रति हिंदुस्तानी पर। पहले कितना था, कितना 9 साल में बढ़ा है, सारे का आंकड़ा लेके आया हूं। आपके और मेरे और कोई भी विवेकशील व्यक्ति के मन में ये जरूर आएगा कि भाई कर्ज लिया है तो आर्थिक विकास के कार्यों में लग रहा होगा, पर ये कर्ज आपके मेरे ऊपर 1,09,000 रुपए का कर्ज तो है, पर इस कर्ज का फायदा हमें नहीं मिल रहा, क्योंकि जो ग्रोथ मॉडल है देश का वो के शेप्ड रिकवरी मॉडल है। के अंग्रेजी में जो शब्द है ना, के मतलब हम जो ग्रो कर रहे थे नोटबंदी के बाद नीचे आए, गलत तरीके से जीएसटी लगाने से और नीचे आए, तालाबंदी के बाद फिर और नीचे आए, पर फिर जो बढ़े वो सिर्फ वो लोग बढ़े जिनका, जिनकी डिटेल्स अभी 4-5 दिन पहले ऑक्सफॉम की रिपोर्ट में आया कि हिंदुस्तान में ये ताज्जुब की बात है कि हमारे देश में 5% जो लोग हैं उनके पास 60% संपत्तियां हैं, और जो बॉटम 50% जो लोग हैं देश के, 140 करोड़ में से मैं ग-, गणना करूं तो जो 70 करोड़ लोग जो स-, नीचे वाले हैं उनके पास मात्र 3% देश की संपत्तियां हैं। तो 5% अगर मैं कैलकुलेट करूं तो 140 का मतलब 7 करोड़ लोगों के पास देश की प-, 60% से ज्यादा संपत्तियां हैं।
और ऐसा नहीं है कि ये लोग जो जिनके पास पाँच परसेंट, जिनके पास साठ प्रतिशत से ज़्यादा संपत्तियां हैं, वो देश को ज़्यादा कर देते हो, ऐसा नहीं है। कर हम जो बॉटम पचास प्रतिशत के लोग हैं, जो मिडिल इनकम ग्रुप और लोअर इनकम ग्रुप है, अगर हम कर की बात करें तो जीएसटी में हमारा कंट्रीब्यूशन चौसठ प्रतिशत है। मतलब जो बॉटम पचास प्रतिशत जो तीन परसेंट देश के एसेट्स को होल्ड करता है, वो देश के जीएसटी में चौसठ प्रतिशत पैसा देता है। और जो पांच परसेंट जो देश के साठ प्रतिशत संपत्तियों को होल्ड करता है, वो जीएसटी में उनका कंट्रीब्यूशन मात्र तीन परसेंट है। थ्री परसेंट जो फर्स्ट टेन परसेंट जो देश की जनसंख्या है। तो ये जो के शेप्ड रिकवरी मॉडल है, इसमें जो मोदीनॉमिक्स है उसके लिए हम यही कहेंगे rising debt, rising unemployment and rising inequality. जबकि राइज किसका होना चाहिए था? जीडीपी का। राइज किस, किसका होना चाहिए था? पर कैपिटा इनकम का। राइज किसका होना चाहिए था कि हमारी रे, रेटिंग जो हंगर इंडेक्स में है वो हमारी रेटिंग मतलब बढ़नी चाहिए थी, नीचे आनी चाहिए थी। तो कुल मिला के जो आज की जो प्रेस वार्ता है वो देश की डेट के ऊपर है। अब मैं विस्तार से एक एक बिंदु जो मैंने मुख्य बिंदु आपके सामने रखे, विस्तार से एक एक बिंदु पर अपनी बात कहूंगा। जब Modi सरकार ने सत्ता संभाली तो देश के ऊपर टोटल कर्ज था पचपन लाख करोड़ रुपया, 55 लाख करोड़ रुपीस। और 2023 मार्च इकतीस को अनुमानित है, भारत सरकार का आंकड़ा दे रहा हूं, अनुमानित है 155 लाख करोड़ रुपया। मतलब 55 लाख करोड़ रुपया हुआ सन उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके मार्च इकतीस 2014 तक, और मार्च इकतीस 2014 से लेकर मार्च इकतीस 2023 में हो गया पचपन का 155 लाख करोड़। आजादी से लेकर 2014 तक प्रति देशवासी पर कर्ज था तैंतालीस हजार रुपया, जो मार्च 2023 में भारत सरकार के आंकड़ों के अनुसार रहने का अनुमान है एक लाख नौ हजार तीन सौ तिहत्तर रुपया। और मैंने पिछले नौ साल का पूरा आंकड़ा बनाया, एक टेबल आपके सामने रखूंगा। इस टेबल में प्रतिवर्ष भारत सरकार ने कितना कर्ज लिया और पर कैपिटा कर्ज देशवासियों पर कैसे चढ़ा। जो मार्च 2014 में पचपन लाख करोड़ का कर्ज था वो 155 लाख करोड़ का कैसे हो गया मोदी जी?
मोदी जी, ऐसा क्या हुआ कि पिछले नौ सालों में जो कर्ज है वो ढाई गुना से भी ज्यादा बढ़ा है। तैयलीस हजार एक सौ चौबीस से रुपये से बढ़कर एक लाख नौ हजार तीन सौ तिहत्तर रुपया। पिछले नौ सालों में प्रति हिंदुस्तानी पर कर्ज बढ़ा है छियासठ हजार दो सौ उनपचास रुपये। Sixty six thousand two forty nine is the increase per capita debt on every Indian in in our country. ऐसा क्या हुआ कि पचपन लाख एक सौ पचपन लाख करोड़ रुपया हो गया? जो टोटल कर्ज इकतीस मार्च 2014 को 55 लाख करोड़ था, वो 155 लाख करोड़ कैसे हो गया? और ये पैसा किसके उपयोग में आया उसका ब्यौरा दे देता हूं। मैंने कई बार राइजिंग अनएम्प्लॉयमेंट की बात करी, मैंने कई बार इस पटल से राइजिंग पॉवर्टी की बात करी कि आज हिंदुस्तान में दुनिया में सादा सबसे ज्यादा गरीब हमारे देश में निवास करते हैं। पर आज आपको राइजिंग इनइक्वालिटी की बात बताता हूं कि ये कर्ज हम ले रहे हैं, हमारे हाँ प्रत्येक देशवासी के ऊपर चढ़ रहा है एक लाख नौ हजार तीन सौ तिहत्तर रुपया हम में से प्रत्येक हिंदुस्तानी पर चढ़ गया, पर उस कर्ज का फायदा हमें नहीं मिल रहा। फायदा मिल रहा है चंद लोगों को जिनकी वेल्थ बढ़ रही है, बाकी सब लोगों की वेल्थ कम होती जा रही है। और ये मैं नहीं कह रहा, जो मैंने आपको 55 लाख करोड़ से 155 लाख करोड़ बताया, ये भारत सरकार का आंकड़ा है। जो मैं अब आपको ऑक्सफैम की रिपोर्ट के अनुसार पढ़ के सुनाता हूं कि देश के 5% अमीर लोगों के पास देश की 60% से ज्यादा संपत्ति है और नीचे के 50% लोगों के पास देश की मात्र 3% संपत्ति है, 3% वेल्थ है। पर ये नीचे के 50% जिनके पास 3% वेल्थ है वो जीएसटी देते हैं, देश की 64% वहीं से आ रही है। और जो ऊपर के 10% अमीर लोग हैं जिनके पास देश में की 70-80% की वेल्थ है, वो जीएसटी देते हैं मात्र 3%। मतलब अगर 100 रुपए जीएसटी इकट्ठी होती है तो जो नीचे के 50% लोग हैं उनकी तरफ से 64 रुपए इकट्ठी होती है। और जो वेल्थी लोग हैं जिनके पास <coughs> देश की 60% से ज्यादा संपत्ति है, वो सिर्फ 3% जीडीपी देते हैं। तो कर्ज ले रहे हैं हम सब लोग, आप लोग, मैं, हम जैसे करोड़ों लोग। बेरोजगारी की बात ही नहीं कर रहा, उसका विश्व रिकॉर्ड तो रोज बढ़ता जा रहा है।
कर्ज हमारे ऊपर चढ़ रहा है और फायदा उस कर्ज का किनको हो रहा है? उन, उन खरबपतियों को जिनकी संख्या दिन ब दिन प्रत्येक वर्ष बढ़ती जा रही है। रिपोर्ट आती है कि इस वर्ष भारत में इतने खरबपति हो गए, पर रिपोर्ट कभी भी ये नहीं आती कि हिंदुस्तान में दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब आज हिंदुस्तान में है। रिपोर्ट कभी ये नहीं आ रही कि कोरोना के दौरान जितने लोग दुनिया में गरीबी में गए उनमें से उन्यासी प्रतिशत लोग हिंदुस्तान के थे। तो ये के शेप्ड जो मॉडल है जिसने high debt, high unemployment, high inflation and high inequality, जबकि हाई क्या होना चाहिए था? High per capita income, high GDP, high rankings on the global platforms, वो हाई होना चाहिए था। वहां पे हम निम्न रोज नीचे गिर रहे हैं और हमने बढ़ा किसको रहे हैं? प्रति व्यक्ति कर्ज को, जो पिछले नौ साल में ढाई गुना से ज्यादा बढ़ गया। और अगर हम कुल कर्ज की बात देखें तो कुल कर्ज देश के ऊपर पौने तीन गुना ज्यादा बढ़ गया। अब आप कहेंगे साहब कर्ज तो कोई भी देश पर बढ़ सकता है, इसमें क्या है? उसका भी अध्ययन करके आपके सामने लाया हूं कि अगर हम हमारा कंपैरिजन हम जैसे एमर्जिंग economy से करें, हमारा जीडीपी के अनुपात में हमारा कर्ज है तिरासी प्रतिशत, eighty three percent debt as a percentage of GDP. और दुनिया की एमर्जिंग इकोनॉमीज, क्योंकि भारत एक एमर्जिंग economy है, जो आईएमएफ का आंकड़ा है उनका प्रतिशत एवरेज आता है साढ़े चौसठ प्रतिशत। तो मोदी जी ये बीस प्रतिशत ज्यादा कर्ज क्यों ले रहे हो आप जीडीपी के? जो दूसरे देशों को उनकी उसकी जरूरत क्यों नहीं पड़ रही जो आपको पड़ रही है? और इस कर्ज जो हर व्यक्ति के ऊपर जो आपने एक लाख नौ हजार तीन सौ तिहत्तर रुपए का कर्ज चढ़ाया, उसका फायदा उन व्यक्तियों को क्यों नहीं मिल रहा है? उसका फायदा सिर्फ खरबपतियों को क्यों मिल रहा है? देश में इनइक्वलिटी को क्यों ये कर्ज बढ़ा रहा है? तो इस बाबत हमारे तीन सवाल है कि देश में जो प्रति व्यक्ति कर्ज तैंतालीस हजार एक सौ चौबीस रुपये था दो हज़ार चौदह में, वो दो हज़ार तेईस में एक लाख नौ हजार तीन सौ तिहत्तर रुपये, मतलब नौ साल में two point five three times क्यों बढ़ा? पहला सवाल। दूसरा कि आजादी से लेकर दो हज़ार चौदह तक पचपन लाख करोड़ कुल कर्ज और दो हज़ार चौदह से दो हज़ार तेईस तक एक सौ पचपन लाख करोड़ कुल कर्ज, मतलब पौने तीन गुना से ज्यादा की बढ़ोतरी क्यों हुई मोदी जी?
नंबर तीन, कि ये इस कर्ज का फायदा देशवासियों को क्यों नहीं मिल रहा है? क्यों हमारी देश का जो विकास का मॉडल है वो के शेप्ड है, वो वी शेप्ड? दुनिया के सारे देश कोरोना में नीचे आए पर सभी पूरी पॉपुलेशन ऊपर उठी, पर हमारे यहाँ हम नीचे तो सब आ गए पर ऊपर सिर्फ खरबपति उठ रहे हैं, हम लोग नहीं उठ पा रहे हैं। तो मोदी जी, ये के शेप्ड रिकवरी इकोनॉमिक मॉडल को कैसे बंद किया जाएगा? क्योंकि 50% पॉपुलेशन जो कि मात्र 3% वेल्थ को ओन करती है, पर जीएसटी देश का 64% वो देती है, ऐसा क्यों?